आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
So question में पूछा जा रहा है why is starter added to set the milk into curd, explain. तो \'starter बेसिकली क्या होता है, इसके लिए साइंटिफिक वर्ड हम ले लेते हैं, वो होता है इनोक्यूलम। ठीक है, इनोक्यूलम जो होता है ये बेसिकली हमारा एक ऐसा सब्सटेंस होता है जो कि हमारे मिल्क को कर्ड में बदलने में हेल्प करता है। हमें ये पता है कि मिल्क को कर्ड में बदलने के लिए यहाँ पर कौन सा बैक्टीरिया काम करता है, वो होता है हमारा लैक्टोबैसिलस। ठीक है, लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया हमारा क्या करता है, एनएरोबिक रेस्पिरेशन करता है, एनएरोबिक रेस्पिरेशन करता है। और यहाँ पर ये किसके ऊपर फीड करता है, ये फीड कर रहा है हमारे यहाँ पर मिल्क शुगर पे, जिसे हम बोलते हैं लैक्टोज। ठीक है, लैक्टोज पे ये करता है फीड, और इससे ये एनारोबिक रेस्पिरेशन से क्या बना देता है, ये लैक्टिक एसिड, और यही एसिड हमारा क्या करता है, हमारे मिल्क को कर्ड में तब्दील कर देता है। ठीक है, तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ इनोकुलम की, तो इनोकुलम का मतलब क्या होता है, ये असल में हमारा क्या है, ये जो दही का जामन आप जिसे कहते हैं, ये असल में क्या है, लैक्टोबैसिलस के एक कल्चर है। ठीक है, ये लैक्टोबैसिलस का एक कल्चर है, काफ़ी सारे लैक्टोबैसिलस इसके अंदर होंगे, और जैसे आप इसे फ्रेश मिल्क के अंदर डालेंगे तो फ्रेश मिल्क के अंदर इस कल्चर को डालने से क्या होगा, यहाँ पर जल्दी से जल्दी ये जो लैक्टोबैसिलस है ये डिवाइड करेंगे और ये अपनी रेस्पिरेशन शुरू करके कर्ड को जल्दी बना देंगे। ठीक है, वरना अगर आप इसे नेचुरल वे में देखेंगे, नेचुरली मिल्क को यहाँ पर कर्ड बनने में काफ़ी टाइम लग जाएगा और इतने में तो आपका दूध भी सड़ जाएगा। तो यहाँ पर \'starter इसलिए डालते हैं जिससे कि हम जल्दी से जल्दी कर्ड बना सकें। तो ये हो जाता है हमारा आंसर। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।